नमस्कार, NewsClick के इस खास एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो इस देश में कल भारत की सरकार ने 7 जनवरी को एक फैसला किया कि हमारे देश में जो reservation पॉलिसी है उसके तहत अब एक नया प्रावधान किया जाएगा और जो हिंदू सवर्ण जातियाँ हैं और इसके अलावा जो अल्पसंख्यक समुदाय है, खासकर मुस्लिम और क्रिश्चियन, उसके जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं जिनकी आर्थिक जो आमदनी है वो साल में 8 लाख रुपए से कम है और जो खेतिहर हैं उनका 5 एकड़ से कम ज़मीन है, उनको 10% सरकारी नौकरियों में आरक्षण दिया जाएगा। ये जो फैसला 7 जनवरी को किया गया, इसके बारे में कभी कोई चर्चा नहीं हुई थी। किसी भी तरह की डिबेट न तो पार्टी में हुई थी BJP में, न अलायंस में हुई थी जो हमारी जानकारी है, और न तो इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में जिसके आधार पर इन्होंने चुनाव लड़ा था, न तो उसमें इसकी कहीं चर्चा है। दिलचस्प बात है कि ये फैसला तब हुआ है जब चुनाव महज कुछ सप्ताह रह गए हैं, महज 3 महीने 4 महीने की बात है, और ऐसे दौर में ये फैसला हुआ है जब 3 जो राज्य हिंदी भाषी थे, जिनको कहा जाता था कि यहाँ BJP और आरएसएस जो है वो बहुत स्ट्रांग हैं, बल्कि मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ को तो आरएसएस की प्रयोगशाला कहा जाता था, यहाँ चुनाव वो हार गए। भारतीय जनता पार्टी की सरकारें छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में और मध्य प्रदेश में चली गईं। तो ऐसे वक्त ये फैसला कैबिनेट ने किया है। अब सवाल इस बात का है कि क्या इस फैसले को संसद की मंजूरी मिलेगी, दो तिहाई बहुमत? क्या इसे न्यायिक प्रक्रिया से गुजरने पर अगर इसको चुनौती दी जाती है, जिसकी पूरी उम्मीद है, तो क्या ये न्यायालय में टिकेगा? क्योंकि इसी तरह के 2-3 बार कदम उठाए गए, कभी राज्यों की तरफ से, कभी केंद्र की तरफ से, न्यायालय में वो नहीं टिके। तो ऐसी स्थिति में हमेशा ये जो पहलू है वो सवालों में घुरा, घिरा हुआ है कि आखिर सरकार ने ऐसा क्यों किया। हम जानते हैं, हम जानते हैं और लोग भी देख रहे हैं कि मंदिर, मस्जिद, गाय, गोबर, जितने ये इश्यूज हाल के दिनों में पोलराइजेशन के लिए, ध्रुवीकरण के लिए, लोगों को धर्म जाति में बांटने के लिए जो उठाए गए, वो सारे फेल करते गए। क्या-क्या नाटक मध्य प्रदेश का चुनाव जीतने के लिए नहीं हुआ, लेकिन वो काम नहीं किया, छत्तीसगढ़ में नहीं काम किया। तो मुझे लगता है कि ये इसी वजह से कदम उठाया गया है कि अब पोलराइजेशन के लिए एक और काम किया जाए, एक काम किया जाए जिससे कि एससी एसटी एक्ट को लेकर जो एक बार नाराज हो गया था अपर कास्ट, खासकर जो भारतीय जनता पार्टी का अपने को समर्थक मानता रहा है और जिसको भारतीय जनता पार्टी मानती रही है कि उसका मुख्य आधार है, उसको खुश करने के लिए ये झुंझुना थमाया गया है। लेकिन ये झुंझुना, ये है झुंझुना क्या? क्या ये बजेगा? क्या इसका कोई अर्थ निकलेगा? मुझे लगता है कि ये चुनावी स्टंट के अलावा कुछ नहीं है। क्यों?
इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि भारत के संविधान में आर्थिक आधार पर आरक्षण का प्रावधान ही नहीं है। यह बात बहुत सारे लोग, खासकर मीडिया में भी जो लोग हैं, वो भी ध्यान से संविधान को नहीं पढ़ते। भारत का संविधान साफ शब्दों में कहता है कि आर्थिक आधार पर नहीं बल्कि सामाजिक शैक्षिक आधार पर पिछड़ापन नापा जाएगा आरक्षण देने के लिए, या जो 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 एक तरह की सामाजिक जो कार्रवाई है, सकारात्मक कार्रवाई जिसको हम कहते हैं, इसके लिए सिर्फ और सिर्फ सामाजिक शैक्षिक आरक्षण को आ, आ, पिछड़ापन को माना जाएगा। भारत के संविधान की दो अनुच्छेद, खासकर 15, 16 और बल्कि एक तीसरा अनुच्छेद भी है आर्टिकल 340, इन सब में डिफाइन किया गया है जो हमारे देश में सकारात्मक कार्रवाई एडॉप्ट किया था हमारे संविधान ने, उस वक्त डिफाइन परिभाषित किया गया है बिल्कुल साफ साफ। इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण बात है कि भारत के संविधान को एडॉप्ट किए जाने से पहले संविधान सभा में इस विषय पर लंबी चर्चा हुई, अनेक लोगों ने इस चर्चा में भाग लिया, बहुत सारे सवालात खड़े किए गए, लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस मामले में जिस तरह से दलीलों को एक तरह से खारिज किया, ताश के पत्ते की तरह वे तमाम दलीलें बिखर गईं। जो लोग इस तरह की सकारात्मक कार्रवाई पर कोई भी आपत्ति या कोई भी सवाल उठा रहे थे। ऐसे में ये जो प्रश्न आज उठाया गया है कि हम आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को आरक्षण देंगे, पहली बात तो ये हमारे संविधान के इन तीन अनुच्छेदों के ही खिलाफ नहीं है, तीन आर्टिकल के ही केवल खिलाफ नहीं है, बल्कि संविधान की पूरी जो फाउंडेशन है, जो उसका बुनियाद बुनियाद है, खासकर सकारात्मक कार्रवाई का, उसके भी खिलाफ है। आप आर्थिक आधार पर इसको नहीं कर सकते। आर्थिक आधार पर तमाम गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम कर सकते हैं, आप लैंड रिफॉर्म्स कर सकते हैं, आप ढेर सारे कदम उठा सकते हैं, इसके लिए योजनाएं हैं। दरअसल अगर संविधान सभा को देखें, इसका भी एक रिश्ता जुड़ता है पुणे पैक्ट से, और हम जानते हैं कि पूना पैक्ट गांधी जी में और अंबेडकर साहब में जो हुआ था उसकी क्या वजह थी। हम उस डिटेल में नहीं जाएंगे, उस इतिहास में नहीं जाएंगे, लेकिन सच यह है कि पुणे पैक्ट को आप नजरअंदाज करके भारत के संविधान में आरक्षण के प्रावधान की पूरी स्थिति को आप परिभाषित नहीं कर सकते। और यही कारण है कि हमारे आज के शासक ये अच्छी तरह जानते हैं, मोदी सरकार अच्छी तरह जानती है कि संवैधानिकता के स्तर पर, संवैधानिकता के मोर्चे पर उनका ये फैसला टिकने वाला नहीं है। और महज चुनाव के कुछ सप्ताह पहले इसको करने का क्या मतलब है, वो भी तब जबकि सरकारी क्षेत्र में नौकरियां नहीं के बराबर हैं, नौकरियां खत्म हो रही हैं। और अभी हमारे पास जो नया आंकड़ा आया है, और वो आंकड़ा सीएम आई ई का है कि सिर्फ 2018 में एक साल में, सिर्फ एक साल में 1.1 करोड़, एक दशमलव एक करोड़ नौकरियाँ चली गई लोगों की। तो भाई आप नौकरी कहाँ से दोगे, कहाँ से आप नौकरियाँ लाओगे लोगों के लिए? तो अगर संवैधानिकता का पक्ष छोड़ भी दिया जाए तो नौकरियाँ कहाँ हैं, ये दूसरा सवाल है। तीसरा एक सवाल और है जो बहुत महत्वपूर्ण है। भारत में जब से प्राइवेटाइजेशन को सरकारी स्तर पर बढ़ावा दिया जाने लगा, खासकर आर्थिक सुधारों के बाद के दौर में, तब से हमने देखा है कि नौकरियाँ अगर बढ़ रही हैं कहीं थोड़ी बहुत in comparison with government jobs, तो वो निजी क्षेत्र है। लेकिन निजी क्षेत्र में भारत में कोई एफर्मेटिव एक्शन नहीं है, किसी भी तरह की सकारात्मक कार्रवाई नहीं होती निजी क्षेत्र में। तो ऐसे में भारत सरकार ने निजी क्षेत्र में कोई एफर्मेटिव एक्शन इंट्रोड्यूस करने या उस पर विचार करने के बजाय सरकारी नौकरियों में आरक्षण का जो झुंझुना बजाने का ये जो फैसला किया, मुझे लगता है इस पर सिर्फ हंसा जा सकता है या कुछ लोग रो सकते हैं। अगर चुनाव में फायदा नहीं मिलेगा, जिसकी पूरी अगर गारंटी अभी दिख रही है, तो मुझे लगता है कि उस पर उनको रोना पड़ेगा। और तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं कि निजी क्षेत्र में आरक्षण के लिए बाकायदा एफर्मेटिव एक्शन इंट्रोड्यूस करने के लिए 2004 में उस वक्त की सरकार जो यूपीए वन की बनी थी, उसने गवर्नेंस के अपने एजेंडे में एक प्रावधान जोड़ा था, लेकिन उसको कभी उसका फॉलोअप नहीं हुआ और मौजूदा सरकार ने भी उसको कभी नहीं छेड़ा। तो ये जो पूरा का पूरा ढकोसला है कमजोर वर्ग के लोगों को अपर कास्ट के आरक्षण देने का, ये एक जुमला है, एक स्टंट है, इसके अलावा कुछ नहीं है। अंतिम बात जो आरएसएस और BJP की पॉलिटिक्स से जुड़ती है, जिस पर मैं आपका ध्यान अपने दोस्त दर्शकों दर्शकों का जरूर आकृष्ट करना चाहता हूं। आपको याद होगा 2015 के बिहार चुनाव से ऐन पहले आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने सितंबर महीने में 2015 के कहा था कि आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए। समीक्षा के मतलब यही था कि कुछ ऐसा हो जिससे कि दलित, आदिवासी, ओबीसी तबके के आरक्षण को सीमित किया जा सके, अपर कास्ट को खुश किया जा सके और कुछ ऐसा किया जाए जिससे एक नया फार्मूला निकले। हमें लगता है कि इन दिनों आरएसएस में मोदी जी की सरकार को लेकर थोड़ी नाराजगी बढ़ी थी। गडकरी साहब को जो बातें गडकरी साहब हाल के दिनों में कह रहे थे और भी कुछ मंत्री बोलने लगे थे, उनको जरूर कहीं ना कहीं नागपुर से कहीं ना कहीं कोई पीठ थपथपा रहा था। हो सकता है कि मोहन भागवत जी की आत्मा को उनके, उनके, उनको खुश करने के लिए, उन, उनके, उनके दार्शनिक जो मंतव्य हैं उनको शायद सहलाने के लिए चुनाव से ऐन पहले यह जो नाटक किया गया है, जो स्टंट बुना गया है कि भाई आप खुश रहिए, हम आपके भी साथ हैं। तो न तो ये अपर कास्ट के कमजोर वर्गों के साथ हैं जिनकी नौकरियाँ गई हैं, 1.1 करोड़ नौकरियाँ सरकारी क्षेत्र में और गैर सरकारी क्षेत्र में गई हैं, लेकिन आप कुछ ऐसा नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ एक फैसला कर रहे हो जिस फैसले का उलटना, जिस फैसले का पलटना अवश्यंभावी है। तो ये जो पूरा का पूरा मजाक है आरक्षण के नाम पर। ये हमारे देश में संवैधानिकता को, संविधान में प्रदत्त जो एफर्मेटिव एक्शन की जो धारणा है, जो पवित्र धारणा है, जो गैर बराबरी के लिए केवल नहीं है बल्कि हिस्सेदारी के लिए भी है, उस पूरे विचारधारा को ध्वस्त करती है और भारत में समरसता के की दिशा में जो काम होना है उसमें बाधा पहुंचाती है। नमस्कार।